वलकब दोजार टेस का पहला सेमी फाइनल मुकाबला भारत और न्यूजिलेन के बीच आज वान खेड़े स्टेडियम में खेला जाए जी हाँ दोस्त हम जानेंगे इस वीडियो में क्या होगी प्लेइंग 11 और कैसी रहेगी पिछ कंडिशन और कहां पर इस मैच को बिल्कुल मुक्त में देख सकते हैं और क्या कहते हैं न्यूजिलेन के आगरे भारत के खिलाब क्योंकि भारत 2019 में न्यूजिलेन के साथ सेमी फाइनल मुकाबला हार गया था लेकिन इस साल भारतिये टीम कुछ अलग परफॉर्म कर रही है और भारतिये टीम का फॉर्म इतना जबरद के साथ इस साल के वर्ल्ड कप में जवर्दस प्रफॉर्म कर रही है भारतिय टीम के तरफ से कप्तान रोहित सर्मा विराट कोहली आययर केल राहुल बल्ले बाजों के धुरी बने हुए हैं वहीं गेंद बाजों में महमज समी महमज शिराज जस्प्रीद गुम्रह यादब और रविंद्र जेड़ेजा टीम को हर तरह से उबार रहे हैं और इन पलेयर ने इस साल के वर्ल्ड कप में अपना बेश्ट दिया है वर्ल्ड कप भारतिय टीम के लिए इस साल बहुत आसान रहा क्योंकि भारतिय टीम अपने देश में खेलने का भरपूर और नो के नो जीत दर्ज की बाकी हर टीम को कोई न कोई मैच हारना पड़ा हम इस वीडियो में जानेंगे क्या होगी आज की प्लेइंग 11 और कैसा रहेगा पिछ कंडिशन भारतिय टीम की प्लेइंग 11 कुछ इस परकार हो सकती है रोहित सर्मा कप्तान सुब्मन गिन विरा अमद सिराज वहीं बात करें न्यूजिलेंड टीम के प्लेइंग 11 की तो न्यूजिलेंड के टीम की प्लेइंग 11 कुछ इस परकार हो सकती है केन विलियमसन कप्तान डेरल मीचल गलेन फिलिप्स मीचल सेंटनर रचिन रविंद्रा डेवन कॉन्वे विकेट कीपर टॉम ला हुआ है तो अक्सर न्यूजिलेंड भारत को नॉकाउट मुकाबले में हराता हुआ नजर आया है लेकिन इस साल भारतिये टीम कुछ अलग परकॉंप करती है लेकिन न्यूजिलेंड के एक आंक्रे ऐसे खतरनाग बया करने जा रहा हो हूं जिसे देखकर आपके दिल थोरे िस्ट इसन या साल चेंशन वाला हो सकता है क्योंकि 2015 ने ख्यला था साल भी नुजिलेंड के और बल्लेबाग पांचों सवधन धार बनायें तो भारतिये टीम को त्वरा सतर्क रहना पड़ेगा और पहले बल्लेवाजी करनी पड़ेगी क्योंकि वानखेडे के पीछ बाद में बल्लेवाजी करने वाले टीम को परेशान करती है खासकर हमने दो मुकाबले में देखे हैं भारत ने स्री लंका को किस तरह से धरासाई किया था दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूली होगा